नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the economist में। तो चलिए हमेशा की तरह आज के दिन की भी शुरुआत करते हैं एक कोट के साथ। और आज यहाँ पर बात कर रहे हैं stay away from the negative people, they have a problem for every solution. तो कहने का मतलब है आपने आगे बढ़ना है ज़िंदगी में, लेकिन अपनी संगत अच्छी रखनी है, अपना जो आसपास है उसको अच्छा रखना है और आगे बढ़ते रहना है, और अपना जो थॉट प्रोसेस है उसको पॉजिटिव रखना है और अपने गोल के ऊपर पूरा फोकस देना और आगे बढ़ते रहना है। तो जो नेगेटिव जो लोग होते हैं ना, उनसे बचना है, अपना बचाव करना है और कोशिश करनी है कि आपकी जो पॉजिटिविटी है उसको कोई प्रभावित ना कर पाए, कोई भी आपकी पॉजिटिविटी को नेगेटिविटी की ओर ना ले जाए। तो अपने आप को बचा कर रखो, अपनी पॉजिटिविटी को एक्सीड करते रहो। तो अभी थोड़ा सा ओवरव्यू देखते हैं। तो ये आज का न्यूज़पेपर है, तो डेली एडिशन हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं डेली। तो कोट अभी डिस्कस हुआ है, उसके बाद एडिटोरियल डिस्कशन होगा। आज स्पीकिंग ट्री डिस्कस नहीं होगा। और इसके अलावा फ्रंट पेज से लेके स्टार्टअप्स एंड टेक वाले पेज तक जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आएंगी सभी डिस्कस होंगी। उसके बाद शीशे के सामने तीन वोकेबुलरी के वर्ड्स होंगे जिनको आपने पढ़ना है और शीशे के सामने जाके उनकी प्रैक्टिस करनी है। इकॉनमी का एक कंसेप्ट डिस्कस होगा और आखिर में एक मैप होगा, उसको आपने आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा मैप है वो। तो लेक्चर शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि एक लाइक ज़रूर करें और इस लेक्चर को शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनको ऐसे लेक्चर्स की ज़रूरत है, तो वहाँ तक ये लेक्चर पहुँचे। तो कृपया अपनी ड्यूटी ज़रूर निभाएं, इसको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फर्स्ट आर्टिकल डिस्कस करते हैं। तो एडिटोरियल डिस्कशन में जो फर्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर बात कर रहे हैं start trials for mutant strains, ascertain efficiency of Covaxin other vaccine. तो कहने का मतलब है हमें जो नए स्ट्रेन निकल कर आ रहे हैं कोरोना वायरस के, उनके रिगार्डिंग हमें ऐसी वैक्सीन तैयार करनी है जो उनका अच्छे से मुकाबला कर पाए। तो यहाँ पर फोकस कर रहे हैं कोवैक्सीन के ऊपर। कोवैक्सीन को कौन बना रहा है? कोवैक्सीन को भारत बायोटेक जी, भारत बायोटेक नाम की जो कंपनी है भारत में, वो डेवलप कर रही है और अलग-अलग नेशंस में इसकी सप्लाई भी भेज रही है। लेकिन दो दिन पहले हमने एक न्यूज़ पढ़ी थी कि साउथ अफ्रीका ने जो ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका जो वैक्सीन है, जो ऑक्सफोर्ड ने रिकमेंड की थी, तो ये वैक्सीन को वापस भारत को लौटा दिया है। तो इस वैक्सीन को भी यहाँ पर भारत बायोटेक ही यहाँ पर बना रहा था। ओके, तो इसका यहाँ पर नाम जो है कोवैक्सीन है। तो इसको वापस कर दिया भारत को। तो रीज़न ये बताया कि हमने जब इसको यूज़ किया तो जब कोरोना वायरस का जो नया स्ट्रेन आया हुआ था तो उसके मुकाबले में अच्छे से ये काम नहीं कर पाई। तो बहुत ही कम एफिशिएंसी देखने को मिली। जितने इन्होंने लोगों के ऊपर ट्रायल किया था, 2000 के आसपास के लोग थे और उनमें से सिर्फ 22% थे जिनके ऊपर इन्होंने काम किया है, इस वैक्सीन ने काम किया है। तो अभी साउथ अफ्रीका ने उस ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका जो वैक्सीन है उसको वापस कर दिया है भारत को कि आप वापस ले जाओ। लो वैक्स लो एफिशिएंसी देखने को मिली है, नया स्ट्रेन जो वायरस का आया था तो मुकाबला नहीं कर पाई। तो अभी हमें फोकस करना होगा कि वैक्सीन इस तरीके से तैयार करनी है जो जितने भी तरह के स्ट्रेन अगर फ्यूचर में निकल कर आते हैं वायरस के, उसके साथ मुकाबला कर पाए।
तो इसी के रिगार्डिंग भारत भी यहाँ पर इस नाजुक स्थिति को समझता है और यहाँ पर वैक्सीन डेवलपमेंट एफर्ट्स के ऊपर यहाँ पर फोकस कर रहा है, उसको और बढ़ा रहा है। और यहाँ पर सिर्फ वैक्सीन की ही बात नहीं है, यहाँ पर उसके ऊपर फोकस करने की बात है। तो कहने का मतलब है वैक्सीन्स के अलावा हमें और भी कुछ सोचना होगा। तो अभी हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं कि वैक्सीन की चेन जो है ना वो ना टूट जाए, जहाँ जहाँ पर भी हमने सप्लाई भेजनी है हम भेजते जाएं भेजते जाएं। लेकिन ऑथर यहाँ पर ये बात नहीं कर रहे, ऑथर बात कर रहे हैं कि चलो सप्लाई तो हम भेजेंगे ही, लेकिन जैसे ये रिजल्ट निकल कर आया जिससे मतलब एक नेगेटिव इमेज हमारी जो है बनी है हमारी फार्मा इंडस्ट्री की, वो नहीं बननी चाहिए थी। तो अभी, अभी उसके रिगार्डिंग हमें रिसर्च के ऊपर फोकस करना होगा। तो अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया कि कोविड जो है अभी एंडेमिक बनता जा रहा है। तो एंडेमिक मतलब किसी अलग अलग एरियाज में जहाँ पर ये फैला था, अब वहीं से नए स्ट्रेन निकल रहे हैं उसके। ओके, तो पैंडेमिक वर्ड हम यूज़ करते हैं जब पूरे वर्ल्ड में ये चीज़ हो जाए। ओके, तो अभी एंडेमिक की सिचुएशन है, अभी ये नए नए स्ट्रेन अलग अलग जगहों पर शुरू हो रहे हैं। जैसे यूके में स्टार्ट हुआ था, यूके में लॉकडाउन लगाया गया पूरे देश में, अभी साउथ अफ्रीका में देखने को मिला, ब्राज़ील में देखने को मिला, नए वेरिएंट्स निकल कर आ रहे हैं कोरोना वायरस के। तो भारत को यहाँ पर जो भी हम ड्रग यहाँ पर डेवलप करते हैं इस इन बीमारियों को ख़त्म करने के लिए, अभी उसके ऊपर अच्छे से फोकस करना होगा, उसकी शुरुआत करनी होगी। तो आगे बात कर रहे हैं कोवैक्सीन की। तो कोवैक्सीन कोविड वैक्सीन है जो कि भारत बायोटेक के द्वारा बनाई जाती है। तो इनको ही यहाँ पर इमरजेंसी ऑथराइजेशन मिली हुई है कि इस वैक्सीन की आपने मास सप्लाई तैयार करनी है और इसको हमने आगे सप्लाई एक्सपोर्ट करना है आगे फ्यूचर में। और बहुत सारे कंट्रीज़ की डिमांड भी है कि जो हमसे यहाँ पर वैक्सीन मांग रहे हैं कि हमें आप वैक्सीन भेजिए। तो इसको इमरजेंसी ऑथराइजेशन मिली है, तो यहाँ पर इनको वैक्सीन जो है ना वायरस के लिए वैक्सीन बनानी है, ना कि वायरस प्रोटीन के हिसाब से वैक्सीन बनानी है। तो जो वैक्सीन का जो बेस है वायरस प्रोटीन वाले हिसाब से ना हो कि वायरस और मतलब फैलना शुरू हो जाए। अच्छी इफेक्टिव जो है हमारी वैक्सीन हो, जो नया स्ट्रेन निकल कर आया वायरस का, जो कि अभी यूके में भी काफ़ी जो है फैल रहा है। और आगे बात कर रहे हैं कि अभी हमें पता है कि नए स्ट्रेन वायरस के इमर्ज हो रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि जो कोवैक्सीन की एफिशिएंसी हम उसके बारे में सोचें। तो उसको उसको कैसे सही कर सकते हैं, तो उसके रिगार्डिंग बात करें कि आप ट्रायल्स के ऊपर फोकस करो। तो यहाँ पर जैसे आपने साउथ अफ्रीका की अगर बात की, तो ब्राज़ील की अगर बात करें, तो इनके साथ हम टाइज बढ़ाएं इन कंट्रीज़ के साथ। और अगर यहाँ पर ये ट्रायल करते हैं इस वैक्सीन का, तो उसका एक पूरा रिपोर्ट तैयार करें। अगर साउथ अफ्रीका ने ट्रायल किया, ब्राज़ील ने ट्रायल किया, तो पूरा रिपोर्ट तैयार करें कि क्या रिपोर्ट निकली है, फिर उसी रिपोर्ट को यूज़ करके आगे फर्दर जो है हम रिसर्च कर सकते हैं। तो वही वही बात कर रहे हैं कि जो रिजल्ट्स निकल कर आएंगे ट्रायल्स के, उनको आप पब्लिश कीजिए, उनको अवेलेबल कीजिए वर्ल्ड के लेवल पर, और ताकि जो कि कम से कम समय में हम समय को ना गंवाते हुए जो है अच्छा जो है असेसमेंट कर पाएंगे कि किस किस तरीके की वैक्सीन की ज़रूरत है फ्यूचर में।
तो इसी के रिगार्डिंग जो है वैक्सीन अगर आप फ्यूचर में बनाएँगे, अंडर डेवलपमेंट में जो है, जो अभी जिनका प्री क्लिनिकल अभी ट्रायल चल रहा है, जहाँ पर क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है, तो वहाँ पर भी हम अच्छे से रिसर्च कर पाएँगे कि वायरस को किस तरीके से हम जो है उसका सामना करना है, जो नए म्यूटेशंस निकल कर आ रहे हैं उनका। तो इससे हमारी कंट्री को काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो अभी हमारा इंडिया जो है अभी वर्ल्ड मेजर मैन्युफैक्चरर में से एक है जो वैक्सीन वैक्सीन्स का निर्माण कर रहा है। इसके अलावा जो जेनरिक ड्रग्स हैं उनका निर्माण कर रहा है। तो हमें एक मैन्युफैक्चरर के आगे जाके हमें एक डेवलपर के तौर पर काम करना है कि खुद से वैक्सीन डेवलप करें, ओके, खुद से रिसर्च करें, खुद से हम यहाँ पर बीमारी को पढ़ें, समझें और खुद से देखें कि किस तरीके का यहाँ पर हम न्यूट्रिएंट दें जिससे कि वैक्सीन अच्छे से प्रभावशाली बने। तो हमें आगे डेवलपर की ओर भी आगे बढ़ना है, सिर्फ मैन्युफैक्चरर ही नहीं रहना है। तो कोविड पैंडमिक यहाँ पर जो है, यहाँ पर कोशिश कर रहा है, पुश कर रहा है कि एक ऐसी वैक्सीन डेवलप करो। इंडियन बायोटेक के सेक्टर के अगर, सेक्टर में अगर बात करें या फार्मा सेक्टर में बात करें तो ऐसी ऐसी वैक्सीन डेवलप हो जो कि इस वायरस को अच्छे से ख़त्म कर पाए। और आगे बात कर रहे हैं कि साइंटिस्ट इस बात का भी यहाँ पर वार्निंग दे रहे हैं कि कोविड पैंडमिक जो है ये कब ख़त्म होगा इसके बारे में कुछ पता नहीं है, कुछ नहीं कह सकते। तो हमें क्या करना है, हमें प्रिपेयर्ड रहना है और एक ऐसा रॉबस्ट इकोसिस्टम तैयार करते रहना है कि इन इन जो बीमारियाँ हैं इनका इलाज ढूंढा जाए, अच्छा इलाज ढूंढा जाए। तो यहाँ पर इंडिया को भी ज़रूरत है कि अपने यहाँ पर लीवरेज दे इस मोमेंटम को, जो अपना डोमेस्टिक ड्रग है, वैक्सीन कंपनीज हैं, ठीक है, उनको आगे लेकर आएँ, उनको मोमेंटम प्रदान करें कि आप आगे बढ़ो, ओके। तो यहाँ पर सिर्फ एक डेवलपमेंट हब के तौर पर यहाँ पर आगे बढ़े और जो बाकी कंपनीज हैं फॉरेन सेक्टर की, जो फॉरेन फार्मा सेक्टर कंपनीज हैं या बायोटेक कंपनीज हैं, उनके उनके भी हम आगे निकलें, ओके, और उनसे मुकाबला हमारा है, कंपटीशन है, लेकिन अच्छा रिसर्च करना, अच्छी डेवलपमेंट करनी ये हमारे ऊपर है। तो एक डेवलपमेंट हब के तौर पर जो है हमें आगे बढ़ना है और ये अपॉर्चुनिटी है हमारे पास। तो यहाँ पर हम एक्ट कर सकते हैं on idea of local for global. तो मतलब जो लोकली प्रोड्यूस करेगी ग्लोबली भी वही चीज़ जाएगी। तो यहाँ पर इस मूव से जो है हमारा जो इकोसिस्टम है रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, इसको भी बूस्ट मिलेगा और आगे बढ़ेगा। तो जो आगे आर्टिकल है यहाँ पर एडिटोरियल डिस्कशन में हम बात कर रहे हैं a defeat for silence against harassment. तो आपने सुना होगा कुछ साल पहले एक मी टू नाम का मूवमेंट चला था जिसमें बहुत सारी वुमेन्स इकट्ठी हो गई थी, हैशटैग करके मी टू करके अपना केस वहाँ पर डिस्कस करती थी कि मेरे साथ भी सेक्सुअल हरासमेंट हुआ है, मेरे साथ भी कुछ ना कुछ यहाँ पर इस तरीके की घटनाएँ हुई हैं। कोई फिल्म इंडस्ट्री में से, कोई इंडस्ट्री में से बात कर रहे थे, कोई जर्नलिस्ट की इंडस्ट्री में से बात कर रहे थे, मतलब कि काफ़ी धूम मची हुई थी कुछ समय पहले मी टू मूवमेंट की। तो वो शुरू कहाँ से हुआ था मुद्दा, और उसी मुद्दे के रिगार्डिंग जो है फैसला आया दिल्ली हाई कोर्ट का, जिसमें जिस जर्नलिस्ट ने यहाँ पर केस फाइल किया था उनको जो है यहाँ पर विजय मिली है, मतलब वो जीती हैं।
तो उसी के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं ऑथर कि अगर हम चुप रह जाएँगे, बोलेंगे ही नहीं, तो फिर कोई डिफीट नहीं कर पाएँगे हम हरासमेंट के खिलाफ। तो यहाँ पर उस लड़की ने बोला, उस जर्नलिस्ट ने खुलकर आगे आई और जिस, जिसने भी सेक्सुअल हरासमेंट की थी उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की और कोर्ट में केस किया और आज उन्होंने डिफीट कर दिया है उस दूसरे को और आप आज जीती हैं खुद वो। तो इसी के रिगार्डिंग ऑथर बात कर रहे हैं कि आधे से ज़्यादा जो लड़ाई होती है ना सेक्सुअल हरासमेंट के केस में, तभी हार ली जाती है विक्टिम के द्वारा जब वो चुप रहते हैं, या फिर उनको डराया जाता है, रोका जाता है कि आपने कुछ नहीं बोलना है, और फिर कुछ वो बोलते ही नहीं है, आगे बढ़ते ही नहीं है, तो आधे से ज़्यादा लड़ाई तो वो तभी हार जाते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा सोशल और कल्चरल फैक्टर्स हैं वो विक्टिम को ये सोचने को भी मजबूर कर देते हैं, खासतौर पे जो वुमेन की अगर बात करें तो उनको भी ये सब चीज़ें शर्मसार करने वाली लगती हैं, शर्मनाक लगती हैं, जिसकी वजह से वो चुप रहती हैं, वो आगे नहीं बढ़ पाती। और यहाँ पर जो ट्रेडिशनल पावर स्ट्रक्चर है, खासतौर पे जहाँ पर जो मैन है, ठीक है, वो अपने आप को यहाँ पर एम्पावर्ड फील करते हैं, उनके द्वारा थ्रेट्स होती हैं, जिसकी बदौलत जो है ना वो अब जो क्राइम भी किया होता है उससे आगे निकल निकल जाते हैं और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि कोई उनके खिलाफ बोलता ही नहीं है, तो उनको क्या फ़र्क पड़ेगा, वो आगे ऐसे निकलते जाएँगे, बढ़ते जाएँगे और फ्यूचर में भी ऐसे केसेस और आएँगे उनके द्वारा सेक्सुअल हरासमेंट के। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर एक केस था जहाँ पर जर्नलिस्ट प्रिया रमानी, ठीक है, तो उन्होंने यहाँ पर एक्यूज किया था, दोष लगाया था, एक फॉर्मर एडिटर थे और एक्स मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स, जिनका नाम था एम जे अकबर। तो इनके खिलाफ सेक्सुअल हरासमेंट का दोष लगा था, तो काफ़ी यहाँ पर न्यूज़ में ये, ये बात आ गई तब, और इससे इस एम जे अकबर की जो इनकी रेपुटेशन थी, तो इनको भी यहाँ पर एक इर्रिपल, इरिपेरेबल डैमेज हुआ था, काफ़ी अच्छा खासा, जब ऐसा दोष प्रिया रमानी जी के द्वारा एम जे अकबर के ऊपर लगाया गया था। और आगे बात कर रहे हैं कि जो भी स्टेप रमानी ने उठाया तो उसको कोई दबा नहीं सका, जिस भी तरह का वीआईपी कल्चर भी उस समय था तो वो भी कुछ नहीं कर सका। उन्होंने अपने जो यहाँ पर ठान लिया था कि मैंने इस केस को आगे लेकर जाना है, तो वो आगे लेकर गई। तो उसी के रिगार्डिंग बुधवार को दिल्ली जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, तो वहाँ पर जो है अच्छी पावर जो है रमानी को दी गई और कोर्ट की तरफ से प्रिया रमानी जी को बरी कर दिया गया। जो भी एम जे अकबर ने के डिफेमेशन का केस फाइल किया था इनके खिलाफ, कि मानहानि का केस किया था कि इन्होंने नाजायज़ मेरे, मेरे ऊपर आरोप लगाए हैं, तो उसी केस की सुनवाई करते हुए जो है प्रिया रमानी जी को बरी कर दिया गया। तो इसी के रिगार्डिंग जो कोर्ट ने स्टेटमेंट दी, तो कोर्ट में कोर्ट ने ये चीज़ कही कि वोमेन को आप पनिश नहीं कर सकते कि अगर वो अपनी आवाज़ उठाती हैं किसी भी सेक्सुअल अब्यूज़ के खिलाफ। तो ये स्टेटमेंट है कोर्ट की, ओके। तो उनको हम पनिश नहीं कर सकते। ओके तो ये यहाँ पर एक जो कंप्लेंट डाली गई थी डिफेमेशन की एम जे अकबर के द्वारा तो उसी के रिगार्डिंग ये फैसला सुनाते हुए ये स्टेटमेंट कोर्ट ने दी है। तो ये एक हाई प्रोफ़ाइल केस था तो यहाँ पर ये केस आने वाले समय में हर एक वुमेन को एनकरेज करेगा कि अगर उनके साथ भी किसी तरीके का सेक्सुअल हरास होता है तो आप उसके खिलाफ खुलकर बोलो, आगे आओ, बोलो। तो कोर्ट ने एक बात अंडरलाइन करते हुए ये कही कि कोई भी राइट ऑफ़ रेपुटेशन जो होता है can not be protected at the cost of right to dignity okay तो आपकी जो रेपुटेशन है, वो उसकी भरपाई आप अपनी जो cost of right to dignity है उसके हिसाब से जो आपको राइट मिला उसके हिसाब से आप नहीं भर पा भर पाओगे। तो ये कोर्ट की स्टेटमेंट है। तो राइट टू डिग्निटी ये सबका हक है, सबका अधिकार है। तो इसके खिलाफ अगर लगता है कि आपकी डिग्निटी को किसी ने हर्ट किया है तो आप कोर्ट में जा सकते हो। तो इसी के रिगार्डिंग ही जो एम जे अकबर है, ये कोर्ट में गए थे। और इसी के रिगार्डिंग स्टेटमेंट दी है कोर्ट ने राइट टू डिग्निटी के हिसाब से। ओके तो दोबारा एक बार रिपीट कर देता हूँ। Right of reputation can not be protected at the cost of right to dignity तो आगे बात कर रहे हैं कि अगर बात करें तो गेंद हमेशा जो है ना, जो एम्पावर्ड लोग होते हैं, जो प्रोटेक्टेड जहाँ पर हाई प्लेसेस में जो लोग तैनात होते हैं तो उन्हीं के पाले में रहती है। तो गेंद हमेशा उन्हीं के पाले में रहती है तो अकबर अकबर भी यहाँ पर किसी पब्लिकेशन के एडिटर थे तब, जब जब वो प्रिया रमानी की इंटरव्यू कर रहे थे किसी जॉब जॉब के रिगार्डिंग तो उसी समय उन्होंने यहाँ पर उनको सेक्सुअली हरास किया था, हरास करने की कोशिश की थी। और आखिर में बात कर रहे हैं कि कोर्ट ने यहाँ पर सीधी सीधी बात कही है कि एक कोई भी जो वोमेन है, अगर उनको कोई भी ग्रीवेंसेस निकल कर आता है, कोई भी दुख निकल कर आता है तो वो किसी भी प्लेटफॉर्म पर, जो भी उनकी चॉइस का प्लेटफॉर्म होगा, उसके, उसमें आकर जो है अपनी बात कह सकती हैं। चाहे वो काफ़ी डिकेट्स बाद ही क्यों ना हो मतलब कि एक्चुअल में जो क्राइम हुआ है, जहाँ सेक्सुअल हरासमेंट काफ़ी समय पहले हो चुकी है तो अगर आपका मन कर रहा है कि अभी करना है तो आप काफ़ी समय बाद भी जो है अपना जो ग्रीवेंसेस है उसको यहाँ यहाँ पर किसी भी प्लेटफॉर्म पर आके बता सकते हो। तो ये एक तरह का लिटिल पुश है, जिस तरह का पुश एक वोमेन को चाहिए था कि सेक्सुअल हरासर्स के खिलाफ आपको चुप नहीं रहना है। तो ये एक केस इस चीज़ को दर्शाता है। तो कोर्ट ने भी यहाँ पर जो इस जो ये पुश है इसको आगे एक्सीड किया है। कोर्ट ने भी इसको आगे बढ़ाया कि बिल्कुल सही बात है, अगर किसी तरीके का सेक्सुअल हरासमेंट का केस आता है तो चुप नहीं रहना है, आगे बढ़ना है, एक्सीड करना है और कोशिश करनी है, साइलेंस कभी नहीं रहना है। तो ये थोड़ा सा टाइमलाइन है अकबर वर्सेस रमानी का। तो ये मैटर कब से शुरू हुआ है? 8 अक्टूबर 2018 का, जब उस समय रमानी ने अकबर का नाम लिया था एक ट्वीट में। तो यहाँ पर रेफरेंस देते हुए एक आर्टिकल का यहाँ पर जिक्र किया था, Vogue India article she had written to the Harvey Weinstein of the world. तो इस आर्टिकल के चलते यहाँ पर अकबर का नाम लिया था सेक्सुअल हरासमेंट के केस में। तो वही जब आर्टिकल आगे जब ज़्यादा पॉपुलर हो गया तो अकबर को जब ये चीज़ पता चली तो उन्होंने यहाँ पर क्रिमिनल डेफेमेशन केस दिल्ली हाई कोर्ट में प्रिया रमानी के खिलाफ दायर कर दिया। तो उसी की सुनवाई आगे चल रही थी। अकबर ने फिर बाद में रिज़ाइन भी कर दिया एज यूनियन मिनिस्टर, ये यूनियन मिनिस्टर भी थे। उसके बाद जनवरी 2019 को यहाँ पर दिल्ली को कोर्ट जो है समन भेजती है कि आप यहाँ पर इस केस में दोषी हैं। 25 फरवरी को यहाँ पर दिल्ली कोर्ट जो है ग्रांट करती है, बेल ग्रांट करती है रमानी को। उसके बाद सात सात फरवरी को यहाँ पर जो है फाइनल आर्गूमेंट्स की हियरिंग जो है वो स्टार्ट होती है। सितंबर उन्नीस को यहाँ पर जो जज होते हैं, जो सुनवाई कर रहे होते हैं, वो उनको लगता है कि यहाँ पर केस को ट्रांसफ़र कर देना चाहिए किसी और कोर्ट में। ओके, तो यहाँ पर अक्टूबर 22 में जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं जज होते हैं रिफ्यूज़ कर देते हैं कि केस का ट्रांसफ़र नहीं होगा, वापस भेज देते हैं जिस मजिस्ट्रेट के द्वारा इसकी सुनवाई की की जा रही होती है कि वही करेंगे। फिर नवंबर 18 में उस जज हेयरिंग जो जो केस होता है उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है नवंबर 21 में। तो 21 नवंबर को यहाँ पर नए जज आते हैं जो दोबारा से जो है फाइनल आर्गूमेंट्स की सुनवाई करते हैं। फिर 1 फरवरी 2021 को कोर्ट अपने वर्डिक्ट को रिजर्व कर लेता है कि दोनों पार्टीज़ के जो फाइनल आर्गूमेंट्स होते हैं उनको सुनने के बाद। फिर 10 फरवरी को इसको दोबारा डिले कर दिया जाता है, अर्जन कर दिया जाता है सतारह फरवरी तक, क्योंकि जो रिटर्न सबमिशंस है वो लेट पहुंचती हैं। और फिर जाके सतारह फरवरी को जो है कोर्ट अपना फैसला देता है। जैसे कल फैसला आया है कि यहाँ पर कोई भी किसी तरह के जो चार्जेस हैं वो प्रिया रमानी के खिलाफ जो है वो प्रूव नहीं होते हैं। तो स्टेटमेंट तो हमने अभी स्टार्टिंग में एडिटोरियल डिस्कशन में पढ़ी है कि कोर्ट ने कहा है कि कोई भी लेडी जो है अपनी आवाज़ जो है बुलंद कर सकती है किसी भी सेक्सुअल हरासमेंट के खिलाफ। तो ये कोर्ट की स्टेटमेंट थी। तो ये पूरा का पूरा टाइमलाइन चला है। तो देखो कब से केस लगा है और कब जाकर सोल्यूशन निकला है, तो कितना समय लग गया यहाँ पर। तो इससे ये चीज़ पता चलती है कि हमारी जुडिशरी में अभी भी नंबर ऑफ़ जजेस की बहुत भारी कमी है, जिस हिसाब से केसेस निकल कर आते हैं उसके उनके मुकाबले में। तो कहने का मतलब है अभी भी बहुत बड़े पैमाने पर रिक्रूटमेंट चाहिए अगर केसेस का निपटारा सही समय रहते करना है तो। तो आगे जो फ्रंट पेज से न्यूज़ है तो यहाँ पर बात कर रहे हैं Airtel sets up panel to outline REGIC options. तो यहाँ पर एयरटेल जो है वो अपने बिजनेस को थोड़ा सा रीऑर्गेनाइज करने जा रहा है। तो एयरटेल डिजिटल का एक नया जो है पोर्टल जो है उसको यहाँ पर अनलॉक करने जा रहा है कि उसके रिगार्डिंग जो है उसकी वैल्यू को अनलॉक किया जाए। और दूसरी ओर जो नॉन टेलीकॉम बिजनेसेस हैं उनके ऊपर भी यहाँ पर फोकस करना जा रहा है कि इसमें भी यहाँ पर जो है शेयर्स इसके बढ़े आने वाले समय में। तो एक नया स्टार्टअप जो है इसके द्वारा जो है शुरू किया जाएगा आने वाले समय में एयरटेल के द्वारा। और जो जो अभी एयरटेल की डिजिटल प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें से एक वैंक म्यूजिक है, थैंक्स एक्सट्रीम है, पेमेंट्स हैं, एयरटेल आईक्यू है और सेफ पे है। तो अभी इनको एयरटेल डिजिटल के अंदर ही हाउस किया जाएगा। और इसके अलावा जो कंबाइंड डिजिटल सर्विस रेवेन्यू निकल कर आएगा एयरटेल का, अभी वो 100 करोड़ के आसपास का है, लेकिन आने वाले समय में इसको यहाँ पर बढ़ाना है, हज़ार करोड़ के आसपास का ये करना चाह रहे हैं आने वाले समय में। इसके अलावा दिसंबर 2017 में एक लाइन मेडो इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आई थी 20 परसेंट की जो यहाँ पर जो एयरटेल है इसमें। तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट उस समय आई थी तो वो पूरे स्टेक का 20 परसेंट था तो 350 मिलियन डॉलर बनता था 2250 करोड़ के आसपास रुपए बनते थे। तो अभी एयरटेल जो है बाय बैक करना चाहता है अपना स्टेक तो यहाँ पर उसके लिए यहाँ पर तीन हज़ार करोड़ के आसपास का खर्चा ये करेगा। और इसके अलावा जो वारबर्ग पिनकस के नाम की जो एंटाइटी है, इनको शेयर्स ऑफ़र करेगा अपने टेलको में और जो बाकी का बैलेंस है उसको कैश में जो है इनको अदा करेगा। और इससे क्या होगा, जब स्टेक बायबैक हो जाएगा तो एक अच्छा कंट्रोल जो है वो एयरटेल के पास चला जाएगा, ओके तो यहाँ पर फुल कंट्रोल हो जाएगा भारतीय टेलीमीडिया के ऊपर, जिसके जो फलस्वरूप जो यहाँ पर एयरटेल होगा अपने हिसाब से जो है यहाँ पर जिस तरीके की भी सोल्यूशन चाहता है कस्टमर्स को देना वो दे पाएगा। ओके तो अभी शेयर्स होते हैं अलग अलग कंपनीज़ के तो इनको डिसीज़न भी फिर सोच समझ के लेने पड़ते हैं। तो बिल्कुल ये एक एक तरह की जैसे सरकार होती है जहाँ पर हम कह सकते हैं गठबंधन सरकार होती है। तो जो गठबंधन सरकार में बहुत सारे फैसले के ऊपर जो है इग्नोर करना पड़ता है, क्योंकि जो गठबंधन में बाकी पार्टीज़ है कहीं वो ना नाराज़ हो जाए, अगर वो नाराज़ हो जाएँगी तो सरकार नहीं चलेगी। बिल्कुल यहाँ पर भी ऐसे ही होता है शेयर मार्केट में, जो बड़ी कंपनीज़ होती हैं जब शेयर उनका स्टेक बढ़ जाता है किसी दूसरे का अपनी कंपनी में, तो फिर उनको जो जो भी फैसले लेती हैं कई बार सोचना पड़ता है। तो जब पूरा स्टेक अपने पास होता है, पूरी यहाँ पर ऑनरशिप अपने पास होती है, तो उस समय अच्छा खासा फैसला जब उनको पता होता है कि कंज्यूमर को क्या चीज़ चाहिए, फिर उसी हिसाब से वो अपना प्लान तैयार करते हैं। और आगे जो न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज से है, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं के के R India N B F C. तो ये एक एन बी एफ सी है, non banking financial financial company है। और दूसरी ओर एक इनक्रेड नाम की कंपनी है, तो ये यहाँ पर अपने इनके जितने भी स्टॉक हैं इनको अभी ये मर्ज करने जा रहे हैं, तो मर्जर होगा। तो देखिए, अगर कभी भी कोई दो कंपनीज आपस में मर्ज कर रही हैं तो उसका मतलब यही है कि फाइनेंस की जो सिचुएशन है वो सही नहीं है, जो लिक्विडिटी की सिचुएशन है वो सही नहीं है। तो इसी के रिगार्डिंग जो है मर्जर होता है हमेशा। तो आप देखिए पब्लिक सेक्टर बैंक्स के केस में भी भारत सरकार मर्ज करती रही है, मर्जर होता रहा है, छोटे छोटे बैंकों को बड़े बैंकों में मर्ज कर दिया जाता है। तो रीज़न यही होता है कि जो छोटे बैंक होते हैं वो कभी भी दिवालिया हो सकते हैं, कभी भी वो उनका बैंक्रप्सी हो सकती है, तो उन्हीं को बचाने के चलते जो है मर्ज कर दिया जाता है। तो ये एक यहाँ पर सोल्यूशन ढूंढा जाता है कि ख़त्म ना हो जाए कोई कंपनी, इससे अच्छा है कि मर्ज कर लो। लेकिन मर्जिंग के कई बार साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं। कई बार जो अच्छा खासा बैंक चल रहा होता है जिसको, जिसके अंदर एक ख़राब बैंक को मर्ज कर दिया जाता है, फिर वो अच्छा खासा बैंक भी जो है ना उसकी भी हालत ख़राब होनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर ये दो कंपनीज हैं। तो यहाँ पर अगर के के R N B F C की बात करें तो इसको सन 2009 में लॉन्च किया गया था। तो इसका जो की फोकस था, जो होलसेल लेंडिंग थी, तो यहाँ पर ये पैसा प्रदान करते थे, प्रमोटर थे। और इसके अलावा जो मेजेनाइन का जो बिजनेस होता है, ओके, तो इस, इसमें यहाँ पर पैसा प्रोवाइड करते थे, एक्विजिशन फाइनेंसिंग में पैसा प्रोवाइड करते थे। तो इसके जो की शेयर होल्डर्स थे, एक के के आर खुद थे, इसके अलावा टीचर रिटायरमेंट सिस्टम टेक्सास का, और तीसरे थे A D A D I A. तो यहाँ पर ये 35 परसेंट के हिसाब से यहाँ पर इनकी कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट थी और जो कि पाँच हज़ार छः सौ चौरानवे करोड़ के आसपास बनती है इकतीस मार्च 2019 तक। और जो इसके टॉप ट्वेंटी बोरोवर्स हैं, वो इसका जितना भी लोन बुक है इस एनबीएफसी का, उसका 52 परसेंट लोन जो है इन्होंने बोरोवर्स ने उठाया हुआ है। तो यहाँ पर इनक्रेड और केकेआर इनका एक एक्सक्लूसिविटी एक पैक्ट हुआ था मर्जर का जुलाई 2020 में। और दूसरी ओर अगर इनक्रेड की बात करें तो इसको 2017 में बनाया गया। तो यहाँ पर D D E U T C H E okay Deutsche नाम का एक बैंक है जिसके फॉर्मर ये ऑफिशियल रहे भूपिंदर सिंह। एक ये एक इसके एक ये इनके की होल्डर्स हैं। इसके अलावा इसी बैंक के एक जो को सीईओ रहे हैं आशु जैन, महिपाल ग्रुप चेयरमैन रंजन पाल। तो इसके अलावा और भी बहुत सारे की होल्डर्स हैं। तो इसके अलावा बहुत सारे इनके इन्वेस्टर्स भी हैं, पार्टनर्स भी हैं, जिनके द्वारा ये इनक्रेड जो है ये चलाया जाता है। ये भी फाइनेंसिंग का ही काम करता है। और आगे जो न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज में से ही है। तो यहाँ पर जो पीएलआई स्कीम भारत सरकार के द्वारा चलाई गई थी, जिसको हम प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम बोलते हैं, तो इसके चलते इसके चलते बारह हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ रुपए हैं वो टेलीकॉम इक्विपमेंट को यहाँ पर अनावरण उनका कर दिया गया है, दे दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो यहाँ पर भारत सरकार की जो अप्रोच है वो चाह रही है कि आने वाले पाँच सालों में बारह हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ जो है हम इसको बांटेंगे, ता जो कि यहाँ पर प्रोडक्शन में जो है ना वो बढ़ोतरी देखने को मिले। तो प्रोडक्शन की जो कुल वैल्यू ये चाह रहे हैं यहाँ पर, वो चाह रहे हैं 2.4 लाख करोड़ की, कि इसके ज़्यादा की वैल्यू की प्रोडक्शन आने वाले पाँच सालों में हो टेलीकॉम सेक्टर में, टेलीकॉम के जो इक्विपमेंट सेक्टर है वहाँ पर। और इसके इसके अलावा तीन हज़ार करोड़ की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट ये चाह रहे हैं कि हो आने वाले पाँच सालों में। तो ये स्कीम का मेन मकसद क्या है? इस स्कीम का मेन मेन मकसद यही है कि टेलीकॉम सेक्टर में हम इंपोर्ट को कम करें, और ज़्यादातर हमारा इंपोर्ट कहाँ से आता है? चाइना से। तो भारत सरकार चाहती है कि हम अपने दम पर आगे बढ़ें, अपने दम पर प्रोडक्शन बढ़ाएं टेलीकॉम इक्विपमेंट की। तो यहाँ पर जो इंपोर्ट होता है पचास हज़ार करोड़ के हज़ार करोड़ से ज़्यादा चला जाता है, तो इसको हम रोकना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं। ये जो यहाँ पर स्कीम है टेलीकॉम इक्विपमेंट सेक्टर के लिए यहाँ पर ऑपरेशनलाइज हो जाएगी एक अप्रैल 2021 से, और इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र में भी। और जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो थ्रेश होल्ड है, जो micro small and medium enterprises हैं, तो वहाँ पर 10 करोड़ है, और जो बाकी हैं इससे जो बड़े अदारे हैं, बड़े कॉरपोरेट घराने हैं, तो वहाँ पर 100 करोड़ का यहाँ पर जो है मिनिमम इन्वेस्टमेंट थ्रेश होल्ड है कि इतना मिनिमम इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए। ओके, तो जो एम एस एम ईज होती हैं छोटे पैमाने पर काम करती हैं ये, तो वहाँ वहाँ तक की जो इन्वेस्टमेंट लिमिट यहाँ पर 10 करोड़ तक रखी हुई है। तो यहाँ पर भारत सरकार चाह रही है कि ये जो इंसेंटिव देगी इस स्कीम के चलते आने वाले समय में चालीस हज़ार के आसपास नई जॉब्स क्रिएट होंगी, और इसके अलावा सतारह लाख करोड़ का जो है वो सतारह हज़ार करोड़ का सॉरी टैक्स रेवेन्यू जो है आने वाले पाँच सालों में जनरेट होगा। तो ये जो पीएलआई स्कीम है सिर्फ टेलीकॉम इक्विपमेंट सेक्टर में नहीं है, इसके अलावा बारह और सेक्टर्स हैं जिसमें ये स्कीम लागू की गई है आने वाले पाँच सालों में। तो वो बाकी के बारह सेक्टर कौन से वाले हैं उसका उसका आंसर दीजिए आप कमेंट बॉक्स में।
और आगे जो न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज में से है। तो यहाँ पर जो पेमेंट बॉडी है तो यहाँ पर उन्होंने अपनी जो ट्रांजैक्शन की कैपेसिटी है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ा लिया है। तो वन बिलियन तक के आसपास की जो डेली ट्रांजैक्शन जो है ये कर सकती हैं। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं एन की, जिसको हम नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस भी बोलते हैं। तो कुछ ही दिनों पहले जब बजट अनाउंस हुआ था तो उस समय काफ़ी मार्केट में उछाल आया था, सेंसेक्स, निफ्टी, वहाँ पर काफ़ी बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट देखी गई थी। और उसी समय जो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर होते हैं वो भी अपना पैसा लगाते हैं। तो वो पैसा पहले जब आप पेमेंट करते हैं तो इसी एन के द्वारा भी वो जो है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन होती है। लेकिन हुआ क्या, जनवरी के ही महीने में यहाँ पर अपग्रेडेशन हुई थी यूपीआई और एनएसीएच में, जिसके बदौलत कुछ एरर यहाँ पर आ गए और बहुत सारी बड़े पैमाने पर जो पेमेंट्स थी वो आगे ये प्रोसीड ही नहीं कर पाए। और जिससे म्यूचुअल फंड जो इन्वेस्टर्स थे उन्होंने यहाँ पर दोष लगाया कि आप, आपकी वजह से जो मार्केट में उछाल आया था हम उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए और मतलब काफ़ी लॉस जो है हमारे पास हो गया। तो बैंक के सामने भी ट्रांजैक्शंस की लंबी लाइन लग गई जो पेंडिंग थी, क्योंकि क्लियरेंस ही नहीं हुई। तो यहाँ पर नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस का मतलब यही होता है, जिस तरीके के भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन होती है उसकी क्लियरेंस होती है यहाँ से, फिर आगे जाके जो है पेमेंट प्रोसीड होती है। तो चलिए क्वेश्चन का आंसर दीजिए। सो एन को यहाँ पर सेटअप किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा किया गया है, उस इंस्टीट्यूशन का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो अभी उसी चीज़ को यहाँ पर सही किया गया है। तो अभी आप देख सकते हो कि एक बिलियन, एक बिलियन की डेली ट्रांजैक्शन जो है वो अभी इसकी कैपेसिटी इतनी बढ़ चुकी है, जितने भी तरह की जो प्रॉब्लम्स थी उनको यहाँ पर सही कर लिया गया है। तो इसके अलावा I am P S और ए ई पी एस यहाँ पर माइग्रेशंस काफ़ी यहाँ पर हुई है फरवरी और मार्च के महीने में भी। इसके अलावा चेंज क्या किया गया, चेंज किया गया इसकी कैपेबिलिटीज़ को बड़े वॉल्यूम के हिसाब से यहाँ पर और बढ़ा दिया गया है कि बड़े बड़े पैमाने पर भी ये ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। एक्सपीरियंस को स्मूथ कर दिया गया है कस्टमर्स के लिए, स्पेशली जहाँ पर फेल्ड ट्रांजैक्शन जिनकी हुई थी वहाँ पर। और यहाँ पर जो एन पी सी आई सिस्टम है यहाँ पर इस सब सिस्टम को जो है यहाँ पर देख के चलता है, सही करके चलता है। तो एन पी सी आई का मतलब है national payment corporation of India. तो रिसेंटली जिन जिन कंपनीज को प्रॉब्लम यहाँ पर आई, जिनको गुस्सा था, तो यहाँ पर सबसे पहले एच डी एफ सी बैंक है, जिनके जो क्लाइंट्स थे तो उनको यहाँ पर काफ़ी सफ़र करना पड़ा दिसंबर के महीने में। इसके अलावा जो एस बी आई योनो है तो यहाँ पर भी बहुत सारे आउटरेज, जो आउटेजेस हैं उनकी निकल कर आई हैं नवंबर नवंबर और दिसंबर में। तो रीज़न यही था कि एन पी सी आई का जो एन ए सी एच प्लेटफॉर्म है इस पर यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम्स आ गई थी जनवरी के महीने में। और गूगल पे, फ़ोन पे यूज़र जो थे तो इन्होंने यहाँ पर जो था सबसे ज़्यादा जो था फेलियर रेट जो था रिपोर्ट किया था इस समय में। और आगे जो न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज में से है। तो यहाँ पर कोविन नाम की एक ऐप है, तो अभी एक नया वर्जन उसका दिया गया है कोविन 2.0। तो यहाँ पर आप वैक्सीन की जो है सेल्फ रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। तो ये ऐप है, इसको आप अगर मोबाइल में डाउनलोड करोगे तो आप अपने हिसाब से जो है अपनी बुकिंग कर सकते हो, अपॉइंटमेंट ले सकते हो और उसको रीशेड्यूल कर सकते हो अपने हिसाब से कि कौन सा सेंटर आपने लेना है, कौन सा टाइम आपने चूज़ करना है जहाँ पर आपने वैक्सीनेशन करवानी है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने इस बात को यहाँ पर कहा है कि कोविन अगर आप यूज़ करते हो तो इसका कोई विवाद नहीं रहेगा। ओके, बिल्कुल सिंपल है। और जो भी वैक्सीन यहाँ पर लगेगी उसको रियल टाइम बेस के ऊपर रिकॉर्ड कर लिया जाएगा और सर्टिफिकेट जो है एक, एक होगा उसको इशू किया जाएगा। एक सर्टिफिकेट, डिजिटल सर्टिफिकेट जो है इशू कर दिया जाएगा उसी बंदे को जिसको ये वैक्सीन लगी होगी। कहने का मतलब कि मिसयूज़ ना हो आने वाले समय में वैक्सीन का। तो जो ऑथेंटिकेशन है और सर्टिफिकेट यहाँ पर जो दिए जाएँगे तो इसी का यहाँ पर ये जरिया होगा। तो एक सिंगल पॉइंट ऐप है वैक्सीनेशन के लिए। और आगे जो न्यूज़ है वो भी फ्रंट पेज में से निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर न्यूज़ कॉरपोरेशन ऑस्ट्रेलिया और गूगल के बीच में तीन साल का यहाँ पर पैक्ट साइन हुआ है फॉर कंटेंट। तो यहाँ पर क्या मसला है, यहाँ पर देखिए जो न्यूज़ पब्लिशर होते हैं, जो अखबारें छपती हैं, तो वो बहुत बहुत मेहनत करके न्यूज़ इकट्ठी करती हैं, पब्लिश करते हैं और फिर जाके उनकी न्यूज़पेपर बिकती है, फिर उनको बाद में रेवेन्यू आता है। तो गूगल क्या करता है, जब गूगल के गूगल के ऊपर कोई भी बंदा सर्च करता है तो कोई भी इंसिडेंट अगर हुआ होता है तो जिसके बारे में अखबार में खबर छपी होती है तो गूगल उसी खबर को उठाकर जो है आपके सामने पेश कर देता है अपने हिसाब से। तो यहाँ पर वही पब्लिशर कह रहे हैं कि मेहनत हमारी है और जो जब आपके गूगल प्लेटफॉर्म के ऊपर सर्च होता है, सर्च की जाती है लोगों के द्वारा, तो आप हमारा ही कंटेंट आगे जो है उसको फॉरवर्ड कर देते हो। तो अगर आपने ऐसा करना है तो फिर आपको हमें पे करना होगा। तो इसी के रिगार्डिंग कुछ दिन पहले हमने ये भी पढ़ा था कि ऑस्ट्रेलिया में गूगल ने शट ही कर दिया था पूरा एक दिन के लिए कि लोगों ने सर्च किया गूगल के ऊपर, गूगल का जो होम पेज था वही नहीं खुला। ओके, तो ये ऐसे इंसिडेंट अभी जो यूरोपियन नेशन है वहाँ पर भी यहाँ पर हो रहे हैं। यूरोपियन नेशन में खासतौर पे फ्रांस, वो भी जो है एक एग्रीमेंट यहाँ पर कोशिश कर रहा है कि लेकर आए, जहाँ जिसकी वजह से जो न्यूज़ के कंटेंट के जो डेवलपर हैं, जो पब्लिशर हैं, उनको भी कोई ना कोई फ़ायदा मिले। तो इसी के रिगार्डिंग जो न्यूज़ कॉरपोरेशन ऑस्ट्रेलिया है और अल्फ़ाबेट आईएनसी गूगल है, उनके गूगल है, उनके बीच में तीन साल का एग्रीमेंट होगा जिसमें गूगल अब पे करेगा न्यूज़ के लिए, जो भी न्यूज़ उनके प्लेटफॉर्म पे चलेंगी तो उसके लिए पेमेंट करेगा गूगल। तो इसके अलावा और भी यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म यहाँ पर डेवलप करने की बात की गई है दोनों के द्वारा, जहाँ पर वो ऑडियो और वीडियो जर्नलिज्म जो है इसके रिगार्डिंग जो भी शेयर होगा या ऐड आएगी उस हिसाब से रेवेन्यू को अपने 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 हिसाब से बांटेंगे। तो इससे एक अच्छा जो है एक रीज़न मिलेगा जो हमारी कंपनीज हैं, जो पब्लिशर्स हैं, उनको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, वो ख़त्म नहीं होंगी, वो आगे बढ़ेंगी, उनका भी सर्वाइवल चलता रहेगा आने वाले समय में। तो जो न्यूज़ कॉरपोरेशन उनके जो शेयर्स हैं वो ऑल टाइम यहाँ पर हाई गए हैं in the New York trading. Okay, तो वहाँ पर ऑल टाइम हाई अभी यहाँ पर जाते हुए देखने को मिले हैं। तो ये कुछ ही दिनों पहले की बात यहाँ पर कर रहे हैं। इसके अलावा जो एग्रीमेंट यहाँ पर इंक्लूड हुआ है तो यहाँ पर अलग अलग टाइटल्स हैं, जैसे वॉल स्ट्रीट जर्नल है, बैरन मार्केट है, वॉच है एंड न्यूयॉर्क पोस्ट है, as well as thirty local and regional news corporation in Australia.
और आगे जो न्यूज़ है वह है प्योर पॉलिटिक्स वाले पेज में से। तो यहाँ पर कांग्रेस ने अच्छा खासा स्वीप कर दिया है अर्बन बॉडी के इलेक्शन में। तो कल पंजाब में रिजल्ट आया है जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो इलेक्शन हुए थे उस, उसके रिगार्डिंग, जिसमें से जो आठ टोटल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है जिसमें जिनमें से सिक्स में छः में कांग्रेस जीती है और लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर जो है उभरी है। तो अभी अगले साल ही जो है असेंबली इलेक्शन होने जा रहे हैं पंजाब में, तो उसी के रिगार्डिंग एक उसको अच्छा साइन माना जा रहा है कांग्रेस के लिए। तो जिन जिन कॉरपोरेशंस में यहाँ पर ये जीती हैं, तो यहाँ पर बठिंडा, होशियारपुर, कपूरथला, अबोहर, बटाला और पठानकोट, तो ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है जहाँ पर कांग्रेस जीती है। और एक और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है मोहाली कॉरपोरेशन, तो इसका रिजल्ट जो है थर्सडे को यहाँ पर घोषित किया जाएगा, तो इसको यहाँ पर डिले है, तो इसका रिजल्ट अभी आना बाकी है। और आगे जो न्यूज़ है यह है Covid nineteen impact and pharma and careers वाले पेज में से। तो यहाँ पर बात करें resilient India integral to global FMCG majors growth formulas. तो एफएमसीजी मतलब कि जो फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स होते हैं, तो इसके यहाँ पर जो मेजर प्रोड्यूसर हैं, तो ये यहाँ पर बात कर रहे हैं कि किस तरीके से जो है आने वाले समय में ग्रोथ बढ़ सकती है, ये मार्केट शेयर और इंक्रीज हो सकता है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं जो हिंदुस्तान लीवर है, ये बात कर रहे हैं अपने ग्लोबल शेयर्स की, जनरल मिल्स ये बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिकली बात यही कर रहे हैं कि आने वाले समय में भारत की अच्छी मार्केट जो है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स में से निकल कर आ सकती है। तो जनरल मिल्स वही है जो हॉर्लिक्स बनाते हैं, तो हॉर्लिक्स एक काफ़ी पॉपुलर नाम है। तो ये आप यहाँ पर प्रायोरिटाइज कर रहे हैं कि यहाँ पर भारत में आठ कोर सेक्टर मार्केट्स में यहाँ पर जो है ये इन्वेस्टमेंट करेंगे आने वाले समय में, इसका प्रपोजल तैयार कर रहे हैं। तो इसके अलावा जो मॉन्डलेज है, तो मॉन्डलेज यहाँ पर जो कैडबरी की आप चॉकलेट्स खाते हो, तो ये इसी कंपनी के द्वारा बनाई जाती हैं। ओके, मॉन्डलेज यहाँ पर इसका ग्रुप है। तो ये भी यहाँ पर इसका जो शेयर है वो है वन बिलियन डॉलर का। भारत में से जो शेयर निकल कर जाता है मॉन्डलेज को वो वन बिलियन डॉलर का है। इसके अलावा नाइन परसेंट जो है वो हिंदुस्तान यूनिलीवर का शेयर है, जो भी यहाँ पर यूनिलीवर के जो ग्लोबल सेल्स होते हैं उसके हिसाब से पूरी की पूरी एफएमसीजी मार्केट में। और इसके रिगार्डिंग पेरनॉड क्रीचर्ड है जो यहाँ पर बात कर रहे हैं, यहाँ पर आने वाले समय में ये मार्केट और आगे काफ़ी बूम बूम करेगी, इंडिया को भी यहाँ पर जो है शामिल करके चल रहे हैं। 6.6 यहाँ पर जो है मार्केट होने का यहाँ पर अनुमान लगा रहे हैं डेली ग्रोसरीज की, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स की in December quarter and the highest in the past sixteen month. तो यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पिछले 16 महीनों से दिसंबर क्वार्टर का जो यहाँ पर मार्केट शेयर नज़र आया है ग्रोसरीज की मार्केट में और हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में, वो काफ़ी अच्छा खासा नज़र आया है। Six point six six point six percent के हिसाब से मार्केट बढ़ी है, तो पिछले 16 महीनों से काफ़ी हाईएस्ट चली है। तो ये तीन अलग अलग कंपनीज हैं, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कंपनी कौन सा प्रोडक्ट जो है इंडिया में बनाती है। तो मॉन्डलेस बनाती है कैडबरी की चॉकलेट्स, जनरल मिल्स हॉर्लिक्स बनाती है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो भारत में इंट्रोड्यूस किए गए हैं एफएमसीजी की कैटेगरी में।
और आगे जो न्यूज़ है वो भी सेम पेज से है तो यहाँ पर नए रूल्स जो हैं, फरवरी तेईस से लागू कर दिए जाएँगे फॉर इंटरनेशनल पैसेंजर्स। जो भी फ़्लाइट से जहाँ पोर्ट के रूट भारत में एंटर करेंगे तो उनके लिए नए रूल्स होंगे। तो उनमें क्या कहा गया है एविएशन मिनिस्ट्री के द्वारा? तो वहाँ पर बात कही गई कि जो ट्रैवलर्स खास तौर पे जो United Kingdom, Europe, Middle East वाले एरियाज में से आएँगे तो उनको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो है उसको सबमिट करना होगा कोविड के लिए ऑन ऑनलाइन एयर सुविधा पोर्टल। तो ये जब भी उन्होंने यहाँ पर ट्रैवल करना होगा उससे पहले ये चीज़ करनी होगी। तो इसके अलावा उनको अपना जो पिछले चौदह दिनों की जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो भी डिक्लेयर करनी होगी कि वो कहाँ पर रहे हैं, कहाँ पर वो मतलब विजिट करके आए हैं। और इसके अलावा जब वो पहुँचेंगे इंडिया में तो चौदह दिन का फिर दोबारा इनका जो है क्वारंटीन होगा, होम क्वारंटीन होगा। और इसके अलावा इनको एक negative R T P C R test report जो है वो अपने साथ कैरी करनी होगी। और यहाँ पर बहत्तर घंटों के अंतर्गत जो है इनको यहाँ पर टेस्ट जो है जो टेस्ट जो है वो यहाँ पर कंडक्ट हुआ होना चाहिए। और इसके अलावा जो मैंडेटरी यहाँ पर बात कर रहे हैं वो है self paid confirmatory molecular test. जब ये पहुँचेंगे इंडिया में तो यहाँ पर जहाँ जहाँ किसी पोर्ट के द्वारा एंट्री करेंगे तो इंडियन तो यहाँ पर ये टेस्ट भी जो है इनका होना चाहिए, तो खर्चा सब ये इनका अपना ही होगा। और आगे जो न्यूज़ है वो है इकोनॉमी माइक्रो मैक्रो और मैक्रो मोर वाले पेज में से। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इंडिया जो है फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी के तौर पर आगे बढ़ सकता है 2021 में, 2021-22 में। तो यहाँ पर ये रिपोर्ट किनके द्वारा दी गई है? एस एंड पी के द्वारा। तो एस एंड पी क्या है? एस एंड पी का फुल फॉर्म निकल कर आता है स्टैंडर्ड एंड पुअर। तो ये एक तरह की यूएस रेटिंग एजेंसी है, जो रेटिंग कंपनी है, जो रेटिंग देती है कि कौन से देश की इकोनॉमी कितनी रफ्तार पर आगे बढ़ेगी। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बात कही है कि जो नए वेरिएंट्स कोविड नाइन्टीन वायरस के निकल कर आए हैं तो इससे आने वाले समय में बड़ा वेव जो है सेकंड वेव के तौर पर जो है फैल सकता है पूरे वर्ल्ड में, और इकोनॉमिक रिकवरी में दोबारा से एक रिस्क जो है वो खड़ा हो सकता है। तो आगे बात कर रहे हैं बैक टू नॉर्मल। तो एस एंड पी प्रोजेक्ट कर रहा है कि 10 परसेंट ग्रोथ होगी भारत की फिस्कल ईयर 2022 तक, और छः परसेंट की यहाँ पर मीडियम टर्म ग्रोथ जो है वो आ, आ, बता रहे हैं। अगर कंपेयर करें बाकी जो इकॉनमी से उनके द्वारा तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ जो है भारत लेकर आगे बढ़ेगा। और इसके अलावा ये भी बात कर रहे हैं कि हम बिल्कुल क्लोजली वॉच कर रहे हैं जो भारत की वैक्सीन ड्राइव है उसको भी, और जो ये प्रोग्राम है वैक्सीन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है भारत का, तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर ये मीडियम टर्म ग्रोथ के मायने में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं और नए वायरस स्ट्रेन का सामना भी करना चाहते हैं तो। तो इकोनॉमिक रिकवरी के लिए इनका इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम काफ़ी अहम है। इसके अलावा जब तक अच्छी खासी पॉपुलेशन जो है वो वैक्सीनेट नहीं हो जाती तो उस उसके अलावा जो है हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे। तो यहाँ पर यह भी बात की है कि सिग्निफिकेंट जो पोर्शन वैक्सीनेट होगा वो भी 2022 के एंड तक ही हो पाएगा, जिस रफ्तार से हम चल रहे हैं तो। और इसके अलावा बात कर रहे हैं कि भारत को अभी थोड़ी सी रफ्तार जो है ना उसको तेज़ बढ़ाना होगा, आगे बढ़ना होगा तो उनको फॉरेन वैक्सीन, जो फॉरेन मेड वैक्सीन है उनके ऊपर रिलाई नहीं करना है, अपनी वैक्सीन जो बनाई है उसी के रिगार्डिंग आगे बढ़ना होगा। और आगे बात करें फिस्कल डेफिसिट की तो कहा जा रहा है कि जो पैमाना, जो एक्सपेक्टेशन की गई थी जिस पैमाने पर ग्रो करेगा भारत डेट और डेफिसिट के मामले को कंसर्न रखते हुए तो उस हिसाब से जो ग्रोथ है वो स्लोअर है थोड़ी। और जो फ़िज़िकल कंसोलिडेशन की अगर बात करें तो ग्रेजुअल पाथ के ऊपर भारत चल रहा है, अच्छे तरीके से जो है फ़िज़िकल कंसोलिडेशन जो उसको भी बैलेंस किया हुआ है। तो आगे जो न्यूज़ है वो भी सेम पेज में से है तो यहाँ पर बात कर रहे हैं फ़ूड ग्रेन प्रोडक्शन जो है, इसमें दोबारा जो हिट रिकॉर्ड हाई यहाँ पर जो है देखा गया है 2020-21 की जो प्रोडक्शन निकल कर आई है फ़ूड ग्रेन्स की, बम्पर हार्वेस्ट निकला है। तो ये फिफ्थ कंसेक्टिव ईयर है, लगातार है जो हम, जब हम रिकॉर्ड प्रोडक्शन देते जा रहे हैं फ़ूड ग्रेन्स के मामले में। तो यहाँ पर ये दावा किया गया है as per the government second advance estimate. तो इसके रिगार्डिंग 107 मिलियन टन की जो वीट प्रोडक्शन निकली है 119 मिलियन टन की राइस आउटपुट निकली है और 23 मिलियन टन की पल्सेस की प्रोडक्शन निकली है भारत में। और एक और जो है ये कंसेक्टिव पाँच सालों का डाटा है। 2016 की अगर बात करें तो 275 टोटल यहाँ पर प्रोडक्शन निकली थी। इन सभी ग्रेन्स को आपस में मिलाकर एवरेज निकाली है। ओके तो ये फ़ूड ग्रेन्स जो इनकी जो प्रोडक्शन इन मिलियन टन्स निकली है 2016-17 में 275 मिलियन टन के आसपास है। और आगे देखिए फिर 280, 285, 296 और अभी जो 2020-21 का डाटा है 297 मतलब कि हर बार हमने एक नया रिकॉर्ड छुआ है। और आगे जो न्यूज़ है वो भी सेम पेज में तो यहाँ पर बात कर रहे हैं petrol at the rate rupees hundred. तो सौ रुपये के पार जो है पेट्रोल जाना शुरू हो गया है। तो इसके रिगार्डिंग भारत ने अर्ज किया है जो ओपेक कंट्रीज़ हैं कि आप अपने जो आउटपुट कट्स हैं उसमें थोड़ा सा ईज कीजिए, ताकि जो कि जो हमारे यहाँ पर जो कंज्यूमर्स हैं वो हर्ट होने शुरू हो गए और इकोनॉमिक रिकवरी के ऊपर भी बढ़े हुए प्राइसेस से इम्पैक्ट पड़ रहा है। सो देखिए, अगर प्राइसेस बढ़ते जाएँगे तो लोग सौ बार सोचेंगे कोई भी नई गाड़ी खरीदने के लिए, खास तौर पे जो मिडिल क्लास से जो यहाँ पर लोग निकल कर आते हैं वो। तो इस तरीके से पूरी इकॉनमी के ऊपर फ़र्क पड़ता है। अगर प्राइस कंट्रोल मैनर में चलेंगे तो इकोनॉमी में भी अच्छा खासा बूम देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई है जो हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा, तो उन्होंने ये एक, एक अपील की है जो कि ऑयल प्रोड्यूसर देश हैं पूरे वर्ल्ड में, जहाँ से भारत तेल तेल का यहाँ पर इंपोर्ट करता है, उनको कहा है कि आप जो है अपनी आउटपुट में जिस तरीके के भी आप यहाँ पर कमी कर सकते हैं, जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं उनको आप कम करने की कोशिश कीजिए।
तो यहाँ पर दो तरह के ग्रुप हैं जो यहाँ पर ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ के तौर पर इनका जो ग्रुप बना हुआ है, एक है OPEC और दूसरा है OPEC plus group. तो OPEC कब बना था? इसको, इसका पूरा नाम है organisation of the petroleum exporting countries. तो ये एक तरह की inter government inter governmental organisation थी। टोटल तेरह कंट्रीज़ है इसमें। इसको 14 सितंबर 1960 को बनाया गया था बगदाद में और पहले शुरुआत में इसके पाँच मेंबर थे और 1965 से इसका जो हेडक्वार्टर है वो ऑस्ट्रिया में है, वीना में है। हालाँकि ऑस्ट्रिया ओपेक का मेंबर स्टेट नहीं है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है क्योंकि हेडक्वार्टर का अगर याद रखोगे तो हेडक्वार्टर वीना में है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि क्या ऑस्ट्रिया जो है वो ओपेक कंट्रीज़ जो है वो क्या ओपेक का एक पार्ट है, तो या आप, आप जो हेडक्वार्टर का अंदाज़ा लगा के आप आंसर दे सकते हो कि हाँ पार्ट है, लेकिन एक्चुअल में ऑस्ट्रिया जो है ओपेक मेंबर स्टेट नहीं है। तो अभी आप मुझे ओपेक प्लस ग्रुप के बारे में कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये कब बनाया गया था और इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज है जो पार्टिसिपेट करती हैं, कितने मेंबर कंट्रीज हैं जिनका ये ग्रुप है। और आगे जो न्यूज़ है वो है कंपनीज वाले पेज में से। तो यहाँ पर जो कंज्यूमर अप्लायंसेज हैं जैसे टीवी, फ्रिज, माइक्रोवेव हो गया, वॉशिंग मशीन्स होगी, तो इनमें भी जो है काफ़ी सेल जो है हाई देखी गई है। तो यहाँ पर डिकेड हाई स्केल्स की बात करेंगे, दशकों के हिसाब से अगर कंपैरिजन करें तो काफ़ी बड़े मात्रा में जो है सेल होनी शुरू हो गई है कंज्यूमर अप्लायंसेज की। तो एक्सपर्ट यहाँ पर जो बात कर रहे हैं कि लॉकडाउन ने यहाँ पर फोर्स कर दिया था कि जिसकी वजह से कंज्यूमर की ज़िंदगी बदल बदल चुकी थी, वह काम करने का, एंगेज होने का, कम्युनिकेट करने का यहाँ पर तरीका बदल चुका था। तो इस, जिसके रिगार्डिंग ये जो अप्लायंसेस है इनकी डिमांड बढ़नी शुरू हो गई। तो यहाँ पर एसेंशियल प्रोडक्ट बन चुका है कंज्यूमर के लिए पैंडमिक के दौरान भी और पैंडमिक के बाद भी। तो सब कुछ तो ऑनलाइन हो गया था, तो ऑनलाइन के चलते जो है एंटरटेनमेंट चाहिए था लोगों को, और इसी के रिगार्डिंग घर में लोग रह रहे थे, गर्मियों के दिन थे, एसी, फ्रिज वगैरह ये सब चीज़ें चाहिए थी। तो यहाँ पर जो सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है 25% यहाँ पर बढ़ोतरी एसी की यहाँ पर बिक्री में हुई है। उसके बाद रेफ्रिजरेटर में 15% है, 39% माइक्रोवेव ओवन्स में है और 24% वॉशिंग मशीन्स में है। और आगे जो न्यूज़ है वो है डिसरप्शन स्टार्टअप्स एंड टेक वाले पेज में से। तो यहाँ पर बात की गई है एलॉन मस्क की। तो आपने न्यूज़ में सुना होगा कि एलॉन मस्क जो है वो दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन चुके हैं। तो लेकिन ये सफ़र जो है सिर्फ कुछ ही हफ्तों तक चला। अभी दोबारा से जो जेफ बेजोस है, जो अमेजॉन ग्रुप के यहाँ पर सीईओ हैं, अभी दोबारा से वो दुनिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन बन चुके हैं। तो मंगलवार की बात है जब टेस्ला कंपनी का 22.4% के हिसाब से इनके जो शेयर थे वो गिर गए, जिसकी वजह से 4.6 बिलियन डॉलर जो था वो निकल गया, जो यहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का जो फॉर्च्यून था उसमें से, और जिससे यहाँ पर जो उनकी यहाँ पर टॉप स्पॉट था, पहले स्थान पर थे, उससे खिसक कर अब वो नीचे आ गए हैं और अमेजॉन के जो मालिक हैं वो ऊपर चले गए। तो ये इंडेक्स किसने दिया है, रैंकिंग दी है ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स, बिलियनियर्स इंडेक्स के द्वारा ये रैंकिंग की गई है। तो इनके द्वारा एलॉन मस्क का जो राज था वो चला गया।
तो अभी अगर जेफ बेजोस की बात करें तो यहाँ पर इनके पास दुनिया का सबसे अमीर आदमी होने का जो टाइटल है वो तीन साल तक रहा, पिछले महीने तक। और अभी दोबारा से हमने अपने, दोबारा से उन्होंने अपनी जो पोजीशन है, नंबर वन पोजीशन, उसको रिक्लेम कर लिया है। तो अभी उनके पास जो नेटवर्थ है वो one ninety one two billion, sorry, one ninety one point two billion dollar की है। और जहाँ फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि 955 मिलियन डॉलर ज़्यादा है एलॉन मस्क से। और अगर बात करें एलॉन मस्क की तो सिर्फ वो कम से कम छः हफ्तों तक ही वो दुनिया के रिचेस्ट पर्सन रहे। और अब दोबारा से जेफ बेजोस जो है वो आगे आ चुके हैं। और अभी समय है शीशे के सामने जाने का, तो यहाँ पर तीन वर्ड्स हैं जिनकी आपने प्रैक्टिस करनी है। पहले है डिफेमेशन। डिफेमेशन वर्ड हम हमेशा यूज़ करते हैं मानहानि के लिए। तो यहाँ पर जो भी मानहानि का केस किया जाता है किसी के द्वारा दूसरे के खिलाफ, जैसे हमने आज ही जो आर्टिकल में पढ़ा था एम जे अकबर, जिन्होंने मानहानि का केस किया था, तो वहाँ पर हम वर्ड यूज़ कर रहे थे डिफेमेशन। तो याद रखिएगा। दूसरा है इमर्ज्ड, मतलब उभरना, और तीसरा है लीवरेज। लीवरेज मतलब किसी सिचुएशन में से यहाँ पर लाभ उठाना। तो अभी ये तीनों वर्ड्स को यूज़ करके एक सेंटेंस बनाइए, कॉपी पेन लीजिए, उस सेंटेंस को कॉपी पे लिखिए और उसको बार बार रिपीट कीजिए शीशे के सामने जाकर। तो इससे आपकी यहाँ पर जो वोकेबलरी है वो इम्प्रूव होगी और जो प्रोनाउंसिएशन है इंग्लिश की वो इम्प्रूव होगी। आपको बोलना आएगा कि कैसे यहाँ पर जो है लगातार जो है आप बोल सकते हो इंग्लिश में। और अभी बारी है इकोनॉमिक कंसेप्ट पढ़ने की। तो आज का जो टॉपिक है वो है एप्रिसिएशन के बारे में। तो इकोनॉमी में इस वर्ड को हम दो तरीके से, दो सेंसेस में यूज़ करते हैं। सबसे पहली बात जो कर रहे हैं, जब भी किसी एसेट में समय के हिसाब से उसके प्राइस में वृद्धि होती है, जैसे कोई लैंड हो गया, ज़मीन की प्राइस में यहाँ पर वृद्धि हो गई, किसी बिल्डिंग या हाउस के या ऑफिस के यहाँ पर प्राइस में वृद्धि होगी, तब वहाँ पर हम वर्ड यूज़ करते हैं कैपिटल एप्रिसिएशन। और दूसरी ओर जब हम करेंसी की वैल्यू की बात करें तो अगर उसको हम कंपेयर करें किसी फॉरेन करेंसी के साथ, तो अपनी करेंसी की वैल्यू अगर बढ़ती है, ठीक है, तो वहाँ पर हम बोलते हैं, वर्ड यूज़ करते हैं हमारी जो करेंसी है उसकी एप्रिसिएशन हुई है। ओके, तो ये तभी हो पाता है जब हमारी जो मार्केट है वो यहाँ पर floating currency exchange rate system है, अगर इसको फॉलो करके चल रही है, मतलब कि अपनी करेंसी को मार्केट के हवाले किया हुआ है, मार्केट जो है तय करती है कि एक डॉलर के प्रति जो है कितने रुपए होगा, ओके, कितने रुपए मिलेंगे। तो जब तक बहुत सारी इकॉनमीज ऐसे भी हैं जो अपने करेंसी को खुद कंट्रोल करके चलती हैं और अपने हिसाब से यहाँ पर वैल्यू दिखाती हैं कि हमारी करेंसी की ये वैल्यू निकल कर आती है। तो भारत में भी 1990 से पहले ही ऐसा ही था। तो बाद में हमने अपनी करेंसी को बाहर की मार्केट के लिए खोला, तो उस हिसाब से हमारा रेट तय हुआ और धीरे धीरे समय के हिसाब से हमारी करेंसी की वैल्यू काफ़ी गिरती गई।
तो अभी समय है नक्शे को पहचानने का। तो आइडेंटिफाई कीजिए कौन सा स्टेट है या फिर कौन सी यूटी है ये। तो अभी हम बात करेंगे जो कल क्वेश्चन पूछा गया था, जो कल मैप का क्वेश्चन था वो था गोवा का। तो अभी आप पूरे भारत में देखिए ये सभी राज्य हैं तो ये यहाँ पर गोवा है। तो गोवा कौन कौन से राज्यों से अपना बॉर्डर टच करता है? एक महाराष्ट्र है, दूसरा है कर्नाटका। ध्यान रखिएगा। तो इस और जो है यहाँ पर अरेबियन सी है। तो कब बनाया गया था गोवा को? स्टेटहुड कब मिला था? वो मिला था थर्टीथ मई 1987। इससे पहले गोवा भी एक यूनियन टेरिटरी ही थी। और इसकी कैपिटल कौन सी है? पणजी। इसको पंजिम भी कहा जाता है। लार्जेस्ट सिटी है वास्को डी गामा। ध्यान रखिएगा, दो ही डिस्ट्रिक्ट हैं, ओके, पूरे गोवा में। और जो गवर्नमेंट की अगर बात करें तो गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। तो ये भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के भी गवर्नर हैं और गोवा के भी गवर्नर हैं, ध्यान रखिएगा। चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत, वो भी बीजेपी के हैं। यूनिकैमरल यहाँ पर लेजिस्लेचर है, जहाँ की 40 सीट्स टोटल निकल कर आती हैं। राज्यसभा की एक सीट है और लोकसभा की दो सीट्स हैं। और चीफ सेक्रेटरी अभी के लिए परिमल राय हैं, आईएएस हैं। टोटल एरिया जो है वो सैंतीस सौ दो किलोमीटर स्क्वायर का है। और इसके अलावा जो पॉपुलेशन निकल कर आती है 2011 के सेंसस के मुताबिक तो वो है चौदह लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस। तो अभी समय है सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ें यहाँ पर जानने का, जो सिंबल्स हैं गोवा के। तो सबसे पहली बात, कौन सा मैमल गोवा में पाया जाता है? तो यह है गौर। ओके, तो यहाँ पर इसका स्टेट मैमल है गौर, इसको बॉस गौरू भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा बर्ड जो है वह है फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, तो ये इसका साइंटिफिक नेम है। ओके, साइन, साइन, साइनोटोस गुलारिस, ओके, ये इसका साइंटिफिक नेम है। तो साइंटिफिक नेम भी पूछा जा सकता है, जिसका भी थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा जो फिश पाई जाती है वह है ग्रे मुलेट, शेवटो, ये कोंकणी यहाँ पर जो है इसको बोला जाता है, कोंकणी में इसका नाम है फिश का। इसके अलावा जो साइंटिफिक नेम है वो है मुगल सेफालुस, जो फ्लावर है वो है जैस्मिन, और जो साइंटिफिक नेम है वो है प्लमेरिया रुब्रा। फ्रूट जो है वो है कैश्यू, और जो स्टेट ट्री है वो है कोकोनट पाम। तो इसका यहाँ पर ये साइंटिफिक नेम भी है। तो ये सारा का सारा इंपॉर्टेंट डाटा है, कहीं किसी भी एग्जाम में जो है इसका रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर आप किसी बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, फॉर एग्जांपल UPSC, तो वहाँ पर तो आप इन सब चीज़ों की नॉलेज होनी ज़रूरी है। जब भी क्वेश्चन आता है आपको अंदाज़ा हो जाता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर पाई जाती है, तो उस हिसाब से आप, आपको आंसर देने में आसानी होगी। तो यही था पूरा का पूरा डिस्कशन। तो कैसी लगी डिस्कशन, कृपया मुझे लाइक करके बताएं, कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर दें और कमेंट बॉक्स में डिस्कशन के बारे में भी बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कि जिन बच्चों को ऐसे लेक्चर्स की ज़रूरत है वहाँ तक ये लेक्चर पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।